हेलो फ्रेंट्स माई नेम इस अनिल शर्मा आज हम लोग ट्रिप पे जा रहे हैं हम लोग प्रभूश्री इशिप जी की दर्शन करने बानदगपुर जा रहे हैं जो की अमाधिय प्रतेश के दमोर डिस्टिक में इस्टेथ हैं यह हमारे कासे लगवग 120 किलो मिटर दूर है और वहां जाने के लिए हम लोगों ने स्कॉरकू रेंट पे लिए तो चलिए आएए ब्लोग में आगे बढ़ते हैं तो चलिए आए ब्लोग में आगे बढ़ते हैं हूर जी पाइस आवाल है यह तर मैं करेंगे चार्ड। दोस्तों हम लोग बांदक पुर्धाम पहुंच चुके हैं यहां का इंट्रिगेट हम लोग मंदर के अंदर परवेश कर चुके हैं और यहां का बाताबरन बहुती श्रद्धाम है और आनंद से बारा हुआ है कि यहां पर कई मंदर हैं और कई मूर्तियां भगवानों की तो एक एक से हम सभी के दर्शन करेंगे यहां पर आगा है मैं बहुत अच्छा लग रहा है चलिए सर्वरत्म भवान श्रीम हाकाल जी के दर्शन करते हैं कि इसके बाद और मंदर में घूमेंगे अच्छा इसके बाद और मंदर में घूमेंगे दोस्तों श्रीम हाकाल जी की दर्शन हमें हो चुके हैं अब हम करने चलते हैं और उसके बाद देखते हैं कि अगले मंदर की तरफ हम आ चुके हैं कि यहां परिक्रम के लिए बहुत सारी जगती होई है तो आप यहां पर आके परिक्रम भी कर सकते हैं कि बांदगपुर धाम का महत्व उज्जयन की समानी है और यहां पर आपको बहुत आनंद की प्राप्ति होती है कि यह और मंदर में हमा चुके हैं कि यह माता माकाली जी का मंदिर है यहां परिक्रम के लिए कि बहुत सारी जगा बनी हुए है अब हम लोग अगले इस्तान की तरह जा रहे हैं कि दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं अगले इस्तान पर यहां पर देखे कितनी संद्र मूर्तियां स्थाकित हैं कि दर्शन हो चुके हैं अब हम लोग घर जा रहे हैं वापस अगर यह व्लोग अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना और कमेंट्स अपने सब्सक्राइब करना आने वाले व्लोग चुको दिखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साटिकेशन बेल को भी कर लेना ओगे फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट व्लोग में थैंक्स वर वाचिंग की तबोटिंग एंड की वाचिंग कर दो कर दो कर दो कर दो